और दशहरे से पहले अष्टमी नवरात्र के मौके पर कैबिनेट मंत्री Anil Vij ने पंचकुला का दौरा किया। पंचकुला में Anil Vij ने माता मनसा देवी मंदिर में पूजा अर्चना की। परिवार समेत Anil Vij मंदिर पहुंचे और पूरे विधि विधान के साथ पूजा अर्चना की। Anil Vij ने इस दौरान मां मनसा का आशीर्वाद लिया और प्रदेश के नागरिकों की खुशहाली और समृद्धि के लिए मंगल कामनाएं की। उन्होंने यज्ञशाला में आयोजित यज्ञ में पूर्ण आहुति भी दी। Anil Vij ने कहा कि श्री माता मनसा देवी की अपार कृपा हम सब पर बनी रहे और हरियाणा राज्य सदैव उन्नति की ओर अग्रसर हो। मां मनसा हमारी सबकी मनोकामना पूरी करें। उन्होंने कहा कि माता के दरबार में जो भी श्रद्धा भाव से आता है, मां अवश्य ही उनकी मनोकामनाएं पूरी करती हैं। और Anil Vij के साथ साथ प्रदेश के मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने भी प्रदेशवासियों को दशहरे के पर्व की शुभकामनाएं दी हैं। सीएम मनोहर लाल ने ट्वीट के जरिए प्रदेशवासियों को बधाई दी और विजयदशमी के इस महापर्व की शुभकामनाएं दी। मनोहर लाल ने कहा कि विजय के महापर्व दशहरे की समस्त प्रदेशवासियों को हार्दिक शुभकामनाएं। उन्होंने कहा कि असत्य पर सत्य की जीत के इस पावन पर्व पर सामाजिक कुरीतियों को समाप्त करते हुए हमें नैतिक मूल्यों और सद्गुणों को बढ़ावा देने का संकल्प लेना चाहिए। उन्होंने प्रदेशवासियों को श्री राम के जीवन से प्रेरणा लेने और आपसी भाईचारे और सद्भाव के साथ दशहरे का पर्व मनाने की अपील की। साथ ही समस्त प्रदेशवासियों और देशवासियों को दशहरे के त्यौहार की हार्दिक शुभकामनाएं दी। तो दशहरे के पर्व को लेकर अगली तस्वीर चंडीगढ़ की आपको दिखाते हैं। यहां भी तैयारियां पूरी हैं। चंडीगढ़ के सेक्टर 46 में इस बार आधुनिक तकनीक के साथ दशहरा उत्सव मनाया जा रहा है। यहां इस बार रावण के पुतले की ऊंचाई बयानवे फीट, कुंभकर्ण की पिचासी फीट और मेघनाथ के पुतले की ऊंचाई बयासी फीट रखी गई है। साथ ही आम लोगों के लिए करीब दस हजार लोगों के बैठने की भी व्यवस्था की गई है। दशहरा उत्सव के दौरान यहाँ आज शाम लेजर शो भी होगा, जो खासतौर से आकर्षण का केंद्र रहेगा और इसके लिए तमाम इंतजाम पूरे कर लिए गए हैं। तो कल नवरात्र का आखिरी दिन था, आज विजयदशमी है। दशहरे का त्योहार आज मनाया जा रहा है। दशहरे को लेकर हरियाणा में भी खासी रौनक नजर आ रही है। तीन तस्वीरें इससे पहले आपको हमने दिखाई। तमाम तैयारियां अपने अपने स्तर पर दशहरा उत्सव को लेकर की जा रही हैं। और इस बीच अगली तस्वीर जींद की है, जहां पर दशहरे के लिए रावण, मेघनाथ और कुंभकर्ण के पुतले तैयार किए जा रहे हैं। यूपी के मुजफ्फरनगर का एक परिवार पिछले दस साल से यहां पर दशहरे के लिए पुतलों को तैयार करने का काम करता है। कारीगर आरिफ बताते हैं कि ये काम उन्हें विरासत में मिला है और इसमें वो माहिर हैं। इस बार दशहरे के लिए जींद में साठ फीट ऊंचा रावण का पुतला तैयार किया गया है।
देखिए सर, ये दशहरे का साल में एक बार त्यौहार आता है और यहाँ पे हमको तीन पुतलों का ऑर्डर मिला है और ये तीन पुतले लगभग एक महीने के अंदर तैयार होते हैं। इसके बीच में कारीगर लग, लगभग पांच कारीगरों का काम होता है। मेरा नाम जितेंद्र कुमार है और मैं ज़िला मुजफ्फरनगर से हूँ। हम तकरीबन दस साल से लगभग यही काम कर रहे हैं। दशहरे का त्यौहार आता है, उनके लिए पुतले तैयार करते हैं।
तो आप कौन कौन से और जिलों में, पूरे हरियाणा की अगर बात की जाए, जैसे एक महीना पहले जो है यूपी से आते हैं और और भी जिलों में जाकर जो पुतले हैं वो तैयार करते हैं।
देखिए सर, एक जींद ज़िले में काम करते हैं, यहाँ पुतले तैयार करते हैं, पानीपत में तैयार करते हैं और कुरुक्षेत्र में भी तैयार करते हैं। हमारा काम, काम चंडीगढ़ में भी है।